हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, मैं sadhanapandey margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैं बात करूंगी कि सावन सोमवार का व्रत यदि आप रखते हैं तो व्रत का सही अर्थ क्या है, सही मायने में व्रत है क्या। दोस्तों, व्रत तो रख जाते, रख देते हैं, बहुत सारी बड़ी कामनाएं होती हैं जो कि पूर्ण नहीं होती है। उसके उपरांत हम बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, दुखी होते हैं और हमको लगता है कि हमने जितनी मेहनत की व्रत के रखने में और हमारी कामना पूर्ण नहीं हुई। दोस्तों, सबसे पहले तो व्रत का अर्थ समझना होगा, व्रत है क्या चीज़। सामान्य व्रत वो नहीं है जो सामान्य जन, अ, साधारण की धारणा है। देखिए, व्रत का मतलब कि हम सबके दिमाग में एक बात आती है कि अन्न छोड़ देंगे, जल छोड़ देंगे, ये व्रत है। व्रत एक तपस्या है, एक साधना है। यदि आपने कोई छोटा नियम लिया तो भी उसको पालन करना है। अब व्रत का नियम ये नहीं होता है कि आप पूरे दिन भोजन नहीं करेंगे, जल नहीं पिएंगे तो आपका व्रत पूर्ण हो गया। देखिए, यदि इस तरह से व्रत का फल मिलना होता तो उन लोगों के बारे में सोचिए जिनको कि जाने अनजाने में भोजन नहीं प्राप्त होता है, कभी मिलता है कभी नहीं मिलता है, तो उनका पुण्य तो हमसे भी अधिक होता है क्योंकि वो हमसे ज़्यादा व्रत रखते हैं, भूखे रहते हैं। तो भूखे रहने से कभी भी किसी व्रत का फल हमें प्राप्त नहीं होता है। अगली चीज़ दोस्तों, भूखे तो पशु भी रखते हैं, कभी कोई कारण होता है, कभी कोई समस्या होती है, वो भी भूखे रहते हैं, तो उनको भी हमसे अधिक पुण्यशाली हो जाना चाहिए। लेकिन बात ही ये नहीं है दोस्तों जिस पे जन सामान्य का मन जाता है। देखिए, निर्णय सिंधु में व्रत रखने के बारे में बहुत अच्छी तरह से बताया गया है। व्रत रखना एक तपस्या है। यदि आप इस तपस्या को कर लेते हैं तो निश्चित रूप से आप भवसागर से तो पार होते ही हैं। जिस कामना के लिए आपने व्रत रखा वह पूर्ण होता है। तो कभी भी ये बातें अपने मन में न रखिए कि आपने व्रत रखा बस आपकी कामना पूर्ण हो जाएगी। देखिए, व्रत रखिए आप तो उसके नियमों के बारे में पूर्णतया जानना भी बहुत ज़रूरी है। कुछ नियम आपको पता होगा और कुछ बिल्कुल भी नहीं पता होगा, जिनकी वजह से आपको आपकी कामनाएं पूर्ण नहीं होती हैं। देखिए, एक बात और फिर मैं बताना चाहूँगी कि व्रत एक तपस्या है, ध्यान दीजिए, तपस्या, और इस तपस्या के द्वारा ही आप अपनी कामना को पा सकते हैं। आपको पता ही होगा, यदि आप थोड़ा बहुत भी, अ, धार्मिक किताबें पढ़ते होंगे तो जो राक्षस थे उन्होंने भी कठोर तपस्या करके देवताओं से बहुत बड़े-बड़े वरदान लिए थे। तो तपस्या क्या है? तपस्या देवता को, अ, जो है विवश कर देती है आपकी कामनाओं को पूर्ण करने, आपके ग्रहों को हिला करके आपके पक्ष में कर देती है। तपस्या वो चीज़ है जिससे आपकी कामना पूर्ण होती है। तो सबसे पहली बात तो यह है दोस्तों कि यदि आप सावन सोमवार का व्रत रख रहे हैं, कोई अन्य व्रत भी रख रहे हैं, तो इन नियमों का पालन करना बहुत ज़रूरी है। व्रत के अलग-अलग नियम होते हैं, जैसे कुछ में जल फल इत्यादि, अ, ग्रहण करके रखना होता है। कुछ ऐसे भी व्रत होते हैं जो कि निर्जला होते हैं, जैसे हरतालिका तीज हो गई, करवा चौथ, जीवित्पुत्रिका, हर और सूर्य षष्ठी की पूजा, बहुत सारे व्रत हैं जिनको कि निर्जला भी रखा जाता है। तो आज जो व्रत कर रही हूँ वो जल वाले व्रत की बात, यानी कि जिसमें जल फल यानी कि फलाहार लेकर के हम व्रत रखते हैं। तो देखिए, व्रत रखने का एक सामान्य सा ये उद्देश्य होता है हमारा कि हमारी कामनाएं पूर्ण हो, या फिर देखिए कुछ नहीं है तो हम यही सोचते हैं कि भगवान की कृपा बरसे, इसके लिए हम व्रत रखते हैं। धन की इच्छा होती है तो व्रत रखते हैं, हमारे बच्चे का जो है कि स्वास्थ्य सही नहीं है इसके लिए व्रत रखते हैं, हमारे पति का व्यापार अच्छा नहीं चल रहा है, नौकरी नहीं लग रही, बहुत सारी कामनाएं होती हैं। अब मैं बताने जा रही हूँ आपको कि आपकी जो कामना है वो शत प्रतिशत पूर्ण होगी यदि आप इस तपस्या के मार्ग पे, जिस मार्ग पे चल रहे हैं उसको थोड़ा और कठिन करके यदि आप उसको पार कर लिए तो शत प्रतिशत आपकी कामना पूर्ण हो जाएगी, क्योंकि व्रत का उद्देश्य ही यही है। अब दोस्तों समझिए आप बात को कि जिस दिन आपका व्रत रखे सिर्फ भूखे प्यासे रहना ही व्रत नहीं है, और आपको करना क्या है। आपको करना ये है दोस्तों कि आपने जिस देवता के निमित्त व्रत रखा है, जैसे सावन सोमवार हम लोग महादेव के लिए रखें, प्रतिदिन प्रति श्वास हर समय जब आपकी जिह्वा चले आपके मन में या तो कोई मंत्र हो या महादेव का नाम हो। दोस्तों गौर कीजिएगा बातों पे कि या तो मंत्र पे जिह्वा पे महादेव का नाम हो, या तो आपके मन में जो है परस्पर यही वार्ता हो, चर्चा हो, दिमाग में बस एक ही ख्याल रहे कि आज मैंने व्रत रखा है, तपस्या है और आज महादेव हमारी तपस्या पूर्ण करेंगे। मैं इतना नाम लूँगी, मैं इतना पूजा करूँगी, मैं इतना उनके उनका ध्यान करूँगी कि निश्चित रूप से उनको भी विवश होना पड़ेगा, जो कष्ट है हमारा वो उनको काटना ही पड़ेगा। दोस्तों आपकी इस तपस्या से महादेव शत प्रतिशत प्रसन्न हो ही जाने वाले हैं। तो इस कठिन तपस्या को आप करिए, कभी भी व्रत रख करके और खाना पीना बंद करके ये मत सोचिए कि आपका व्रत पूर्ण हो गया। आप सोएं तो भी नाम लेकर के सोएं कि हे महादेव स्वप्न यदि आए तो उसमें आप आएँ, यदि श्वास चल रही है तो वो सारी श्वास में आप हो। दोस्तों देखिए किस तरह कष्ट करता है, आपको एहसास भी नहीं होगा। आज से ही ये काम करना प्रारंभ करने। दूसरी चीज़ दोस्तों, मैंने एक बार कहा आपको तपस्या, तो दिन में शयन आपकी इस तपस्या के अंतर्गत बिल्कुल नहीं आता है, तो आपको दिन में बिल्कुल भी नहीं सोना है दोस्तों। यदि कोई किसी कारण से तबीयत खराब है, जैसे कि कोई ऐसी समस्या है जिसमें आप बहुत ज़्यादा थकान फील रहे हैं, कर रहे हैं, तबीयत खराब, देखिए ये भी नहीं है कि आप अपनी जान दे करके इस नियम को पूरा करें, ये मैं बिल्कुल नहीं कहूँगी। यदि गर्भवती महिला है वो व्रत रखी हैं तो उनको दिन में आराम करना बहुत ज़रूरी है, तो ऐसा आप ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन पूर्णतया स्वस्थ हैं तो दिन में शयन बिल्कुल भी ना करें, इस बात का ध्यान रखें। अगली चीज़ बताऊंगी दोस्तों कि जब जिस दिन हम लोग व्रत रखते हैं उस दिन एक समस्या हमारे सामने बहुत बड़ी आती है। उस दिन हमारे दिमाग में एक झल्लाहट, एक गुस्सा पूरे दिन बना रहता है। सुबह जगेंगे आप, आप में देखिए मेरा तो ये अनुभव है, आप ज़रूर बताइएगा कमेंट में यदि आपके साथ ऐसा हो कि जिस दिन मैं व्रत रखने का संकल्प लेकर के उठूंगी उसी दिन से अनायास मुझे बहुत सारे बिना किसी वजह के गुस्सा आता है। कभी मन करता है चिल्लाऊं बोलूं, लेकिन मैं बातों को समझती हूँ, मैं समझती हूँ कि ये गुस्सा मुझे अकारण नहीं आ रहा है, ये तो मेरे ग्रहों के द्वारा मुझे गुस्सा दिलाया जा रहा है, या फिर इसलिए दिलाया जा रहा है कि मैंने जो तपस्या करने का ठाना है उसको बिगाड़ दिया जाए। क्योंकि दोस्तों काम को क्रोध, मद, लोभ, आलस्य और निंदा, जिन चीज़ों को मैंने गिनाया, ये सारे व्रत भंग करने वाले हैं। हमें तो दिखाई ये देता है कि हमने भोजन नहीं किया तो हमारा व्रत पूर्ण हुआ, लेकिन कभी भी क्रोध आए तो उस क्रोध पे तुरंत आपके दिमाग में ये जाना चाहिए कि ये क्रोध जो है वो हमारा व्रत भंग करने के लिए, इसलिए हमें आज के दिन गुस्सा बिल्कुल नहीं करना है। वही स्थिति होती है दोस्तों, मैंने कई चीज़ों को गिनाया, ध्यान रखिए, फिर गिना रही हूँ आपको। काम, क्रोध, मद, लोभ, आलस्य और निंदा, इन चीज़ों से आपका व्रत भंग होता है, यह निर्णय सिंधु में लिखा हुआ है। अब वही चीज़ होती है निंदा की। देखिए, आप व्रत रखते हैं, उस दौरान कोई ऐसा फ़ोन आता है जिसमें कुछ अनाप शनाप बातें होती हैं, जिसमें आपको कुछ न कुछ किसी के बारे में कहना पड़ता है। इस तरह के काम भी व्रत के दौरान होते हैं, यदि आप गौर करें तो। क्यों होते हैं? इसलिए होते हैं कि हमने जो पुण्य अर्जित किया या फिर हम जिस मार्ग पे चल रहे हैं, हमारा मार्ग जो है बिल्कुल सही है, वो हमें महादेव तक पहुंचाएगा, या फिर जिस देवता तक आप पहुंच जाना चाहते हैं, अपनी किसी भी कामना के लिए जाते हैं, जाना चाहें, निष्काम कामना के लिए जाना चाहें, वो आपके निंदा रूपी जो पत्थर है वो आपके रोड़े मार्ग का रोड़ा बनकर के आपके सामने आ रहा है। तो ऐसी चीज़ें, कोई ऐसा फ़ोन आता है तो उनसे आप कह करके टाल दें कि आज बात नहीं करूँगी, मेरी तबीयत ठीक नहीं, कुछ भी बोल दें। और आप, क्योंकि आप जो झूठ बोली हैं वो झूठ किसी भलाई के लिए, किसी की निंदा करना किसी भी स्थिति में उचित नहीं होता है, तो ऐसी चीज़ों को टाल देना ही बहुत उचित है। अब अगली चीज़ बता दूं दोस्तों कि बार बार जल और फल ग्रहण करना। क्या होता है कि प्रायः ये जो बच्चे होते हैं, जो नए उम्र के बच्चे जो कि व्रत रखना प्रारंभ करते हैं, उनको बहुत ज़्यादा भूख लगती है और बार बार जल और फल ग्रहण करते हैं। तो खैर वो तो बच्चे हैं, ना समझ हैं, वो ऐसा करते हैं करें, लेकिन हम यदि व्रत के दौरान बार बार जल और फल ग्रहण करते हैं तो वही बात है जो मैंने पहले कहा कि ये हमारी तपस्या है। कुछ न कुछ अगर हम कठिन तपस्या करेंगे तभी अपने मार्ग में अच्छी तरह से पहुंच सकेंगे, अपनी कामनाओं तक, महादेव तक। तो इसलिए ध्यान रखें, आपको जल और फल ग्रहण करना है, लेकिन बार बार नहीं। कुछ नियम बना लें कि आप दिन में कितनी बार जल पिएंगे, कितनी बार जो है फलाहार करेंगे, दो बार तीन बार, जैसी आपकी शारीरिक क्षमता हो। लेकिन बहुत बार ऐसा नहीं कि कभी कहीं से उठा के कुछ खा रहे हैं, कहीं से पानी पी रहे हैं, कहीं से कुछ कर रहे हैं, कहीं बाहर गए तो कहीं चाय पी लिए, कहीं फल खा लिए। दोस्तों जब भी आपको बाहर जाना हो व्रत के दौरान तो आप कोशिश करें कि अपने घर की बनी हुई कोई सामान, फल, जल, इस तरह के चीज़ें लेकर के जाएं, क्योंकि जो दुकान में दिखती है आपको साफ़ सफाई वैसी होती बिल्कुल नहीं है, क्योंकि वो सिर्फ दिखावटी रूप से साफ़ सफाई होती है। तो व्रत के दौरान तो आप इन चीज़ों का बिल्कुल भी ध्यान रखें, क्योंकि आपको व्रत पूर्ण करना है, महादेव की कृपा प्राप्त करना है। तो अब अगली चीज़ बता दूं दोस्तों, पारण की बात। देखिए, व्रत में उतना ही महत्व आपका पारण भी रखता है जितना आपने पूरे दिन व्रत रखा, आपने पूरी प्रार्थना और पूरा अपना ध्यान लगाया, उतना ही महत्व रखता है आपका पारण। पारण के बारे में शायद मैंने एक वीडियो में और आपसे चर्चा की थी। पारण होता है कि आपको स्नान ध्यान करने, आप चाहे कितनी भी जल्दी में कहीं जा रहे हैं पर बिना स्नान के भोजन न करें।
आपको स्नान करना है, पूजा पाठ दो मिनट सही, लेकिन आपको पूजा करना है, पाठ करना है, उसके बाद आपको बैठना है और जो भी भोजन बनना है शुद्ध सात्विक भोजन ही आज के दिन ग्रहण करें, क्योंकि आज आपका पारण है। दूसरी चीज़ जो कि बहुत बड़ी है, बहुत शक्ति देती है, आप ऐसा करके देखिएगा। जब आप भोजन लें तो हाथ जोड़ करके आप सामने बैठ करके और महादेव का नाम, यानी आपकी, आपने जिस देवता का व्रत रखा उनका नाम लें। नाम लेने के बाद उनसे एक प्रार्थना करें कि प्रभु मैंने आपका व्रत पूर्ण किया है, अब मेरी जो कामना है, जो मेरी इच्छा है, या फिर मैंने आपकी कृपा के लिए किया, तो वो ज़रूर पूर्ण करें। दोस्तों आंखें बंद करके इस तरह से प्रार्थना करते हुए भगवान से बोलिए कि भगवान मैंने पूर्ण किया, अब फल देना आपके हाथ में है, आप जैसा उचित समझे वैसा मेरे साथ करें। अब मैं अन्न ग्रहण करूं, उसके बाद थाली को प्रणाम करें, गौ माता के लिए गौग्रास थोड़ा सा भोजन निकालें, उसके बाद आप भोजन ग्रहण करें। यह है सही तरीका। दोस्तों आपको दान भी ग्रहण करना बहुत ज़रूरी है, दान भी देना बहुत ज़रूरी है, ग्रहण करना नहीं, दान देना बहुत ज़रूरी है। तो भोजन से पूर्व आपको कुछ चीज़ों का दान भी ज़रूर निकालना, जैसे कि सावन सोमवार का यदि आप व्रत हैं तो आप कुछ सफ़ेद चीज़ें जैसे कि चावल, चीनी, दूध, कुछ भी सफ़ेद चीज़ों का दान आप ज़रूर करें। इससे करने से आपका व्रत पूर्ण होता है, आपके चंद्रमा मजबूत होते हैं। तो दोस्तों जानकारी तो बहुत छोटी सी, छोटी सी थी, लेकिन मैं जानती हूँ कि इन जानकारियों के बिना, और हमारा धर्म सिंधु जो ग्रंथ है उसमें व्रतों के बारे में बहुत विस्तृत जानकारी दी गई है। उसमें लिखा हुआ है कि ये तपस्या यदि जातक नहीं करता है तो किसी भी स्थिति में उसका व्रत पूर्ण नहीं हो। एक चीज़ और बता दो दोस्तों, आपने ध्यान दिया होगा, आज की ये बात नहीं है, जो भी धर्मशास्त्र पढ़ते हैं उनको जरूर पता होगा कि जब आप कोई कठिन तपस्या करते हैं या पूर्व समय से ही ये सब चले चले आ रहे काम है, हमारे धर्म ग्रंथ बताते हैं, तो जब कोई तपस्या करने लगता है तो उस समय सारे जो देवता होते हैं वो बहुत अधिक परेशान हो जाते हैं और तब से डिगाने का कोशिश करते हैं। तो वही स्थिति होती है काम, क्रोध, मद, लोभ, यानी कि ये अलग-अलग तरह के हमारे शत्रु हैं जो कि हमारे सामने आते हैं और हमें परेशान कर हमारा व्रत तोड़ करके और अपना काम करके चले जाते हैं। तो बस इन सब से सावधान रहना है। और देखिए हमेशा आप अपने मन में नाम लेते रहिए। यदि आपकी मासिक धर्म की अवस्था है तो भी आप परेशान ना हो, मानसिक मानसिक रूप से आप जो है महादेव का नाम लेते रहिए, जिस भी देवता का व्रत है उनका नाम लेते रहिए, vratkeniyam को पूर्ण कीजिए। दोस्तों किसी भी कीमत पे आपका व्रत जो है वह निश्चित रूप से पूर्ण होगा, क्योंकि नियम ही यही है और जिस नियम को आपने पूर्ण किया उसका फल आपको अवश्य मिलेगा। दोस्तों किसी भी स्थिति में आपको दवा लेना हो तो उसमें आप बिल्कुल भी संकोच न करें, क्योंकि मैंने स्वयं पढ़ा है, धर्म सिंधु ग्रंथ में लिखा हुआ है कि दवा लेने यानी औषधि ग्रहण से कभी भी आपका व्रत ग्रहण टूटता नहीं है, तो औषधि आप ले सकते हैं। जल, फल, औषधि इत्यादि चीज़ों को लेने से कभी भी आपका व्रत नहीं टूटता है। तो आप यदि तबीयत सही नहीं है तो आप दवाइयाँ ले सकते हैं। तो ये बहुत छोटी सी जानकारी थी, उम्मीद करती हूँ आपको बहुत पसंद आएगी। मिलती हूँ इसी तरह के video के साथ। धन्यवाद।